है वेल्कम बैक हूं था माई चैनल फ्रेंड्स ये डाई इंज के हमने हैowych ने बुकरम की फतीलि है दमें कर पाला करेंडर हैं फटी यह slice यह से फॉल्ड करके इस कोर्नर पर निसान लगा के इसको उलकासा तना भाकर इसको कट देजान मना है यह फोल्ड करके अपर नीचे ओली यह लिए लुकर नीचे से ओर करतें हैं और दबल करके कपड़ा लिए फ्रेंट समने डबल करके कपड़ा और फिर इसकी किनारी किनारी के ओपर से यह है भुकरूं की इसलाई लगाने है बिल्कुल किनारी किनारी पिस्टफाई के साथ लगाने है फ्रेंट्स पका लिया हमने इसलाई को इसी तरह से हमने इस दूसरे डिजयान को भी राइडी करना है इसी तरह से लगाने है इस पर भी कि अब बिल्कुल सिंपल डिजयन है फ्रेंट्स बाजुका और बहुत संदर बनके तयार होगा मारा कि यह पटी लिए हमने काट कर देंगे हमने एक्स्ट्रा कपडे को अड़काड कासा बार से रख लेंगे जैसे गड़े का रखते हैं बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा से देना हमने आप यहसी तरह स सदुनों को ओंठ करके यह आप में डबल कपडu पिए लाई लगा तो इनको सीशी दा कर लेंगे हम पेच्कस की मदद से यह जल्दी से ओ जायेगा तो इसको सिद्धा करना इस तरह से सी देख कर लेंगे हमना इनको फिर किनारी-किनारी पे शलाई लगानी है मना बिलकुल किनारी-किनारी पे लगानी है फ्रेंड्स लाई कि दोनों के उपर लगा लेंगे में इस लाई कि यह मारे दोनों पटियां रेड़ी है दोनों बाजों के बाजु को लेना है वह माँ इस तरह से फोल्ड करके बाजु को आदी बाजु कर जाएना है इस तरह से दूसरी बाजु को भी सेम तरीके से फोल्ड करना है अब दोनों बाजु को सी दी साइड से फोल्ड करके हिनका सेंटर बनालेंगे हम बेज सेंटर बनिसान लगा लेंगे कर दोनों बाजु को पटी को हमने अंदर की तरफ रखना इसका और भार की तरफ उसकी किनारी रखने पट्टी के डबल से लाई लगा देने ये और ना बिलकों अब इसको कच्छाने चोड़ना अच्छे से अब इसको बार की तरफ करके इसके उपर हिक नारी पर शिलाई लगा देंगे और सिलाई फ्रेंट्स बिल्कुल बीच सेंटर है जो उस पे कोरनर ले जाके हमने बिल्कुल सी दी सेंटर में लगाना है यह पट्टी आड़ीटे दीनियों ने देने कि एक बाजु रेड़ी हमारी दूसरी बाजु पर वे विशी तरह से सेंटर के से लाएंगे अंदर के तरफ रख के तरह से और फिर ये दो तीन बास लाए लगा के अब कर दो दो तीन डबल जिलाए लगाने है ऐसी कच्छा ने जोडना फैंस इसको पिनारी को बिल्कुल पका करना हमने यह माय बाजू के दूनों डिजाइन रेडी है पर इस्ते उपर बटन लगा देंगे फ्रेंड्स डिजाइनिंग बटन यह देखिए है माय बाजू रेडी है थैंक्स फूर वोचीन